तो my dear student, आज की इस वीडियो में बात करेंगे B A second year के B A 3rd semester यानी कि तृतीय सेमेस्टर के हिंदी के पूरे के पूरे सिलेबस और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज के स्टूडेंट की परीक्षा आने वाले दिनों में लगी है, उनको परीक्षा देने से पहले या फिर एग्जाम की तैयारी करने से पहले उनको सिलेबस के बारे में जानकारी होनी चाहिए और टॉपिक्स के बारे में जानकारी होनी चाहिए कि क्या-क्या सिलेबस होने वाला है और कौन-कौन से टॉपिक्स है जहां से हमारी परीक्षा में प्रश्न आए, क्योंकि आपके सिलेबस से और टॉपिक्स से ही प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यदि आपको सिलेबस और टॉपिक्स के बारे में जानकारी रहेगी तो आपको बहुत ज़्यादा समस्या नहीं होगी, ठीक है। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, आपका वर्ष द्वितीय है, सेमेस्टर आपका थर्ड है, सब्जेक्ट हिंदी है, प्रश्न पत्र क्वेश्चन के पेपर का नाम है हिंदी गद्य। तो जितने भी क्वेश्चन होंगे हिंदी गद्य से जुड़े होंगे, जो कि अभी आप लोगों के समक्ष में प्रस्तुत कर रहा हूँ। तो देख लीजिए पूरा पूरा सिलेबस है, जितना भी सब्जेक्ट है हिंदी, इंग्लिश, सोशोलॉजी, जितने भी सब्जेक्ट हैं, हर जो सिलेबस मतलब कि हर जो जितने भी सब्जेक्ट हैं वो, आ, आठ यूनिट, आठ चैप्टर, आठ टॉपिक्स में डिवाइड है। आप लोग यूनिट बोलिए, टॉपिक्स बोलिए, चैप्टर बोलिए, सब एक ही है। तो ये पूरा का पूरा आठ यूनिट्स में डिवाइड है। इन्हीं आठ यूनिट से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो एक एक करके हम सभी यूनिट के बारे में आपको जानकारी देंगे। तो पहली यूनिट में आ जाएंगे। तो पहली यूनिट में आपको जानकारी ये, ए, मिलेगी कि हिंदी गद्य जो है इसके साहित्य का संक्षिप्त परिचय यानी कि बेसिक परिचय मिलेगा, जिसमें से आपको जानकारी मिलेगी हिंदी कहानी का उद्भव और विकास, कहानी, नाटक, उपन्यास, आलोचना, ये सब क्या है, ये हमारी हिंदी की गद्य की विधाएं हैं, ठीक है, ओके। तो इन्हीं विधाओं से जुड़े क्वेश्चन आएंगे और अन्य भी क्वेश्चन आएंगे जो कि आपको बताएंगे आगे हम। तो पहला जो है पॉइंट वो हिंदी कहानी का उद्भव और विकास के बारे में बताना, जो आप लोग बचपन से, जो आप लोग अपने, अ, पूर्वज से, अपने बाबा दादा नाना से जो कहानियाँ सुनते आ रहे हैं, ठीक है, वही कहानी है, ठीक है। तो इस कहानी का उद्भव कब से हुआ है, किस कब से ये हिंदी के, अ, लेख में या फिर संविधान में इसके बारे में उल्लेख किया गया है और तभी से लेकर हिंदी एक सब्जेक्ट के रूप में प्रस्तुत है, मतलब कि हिंदी के सब्जेक्ट के रूप में प्रस्तुत, वहीं से हिंदी कहानी का जन्म होता है, ठीक है। तो हिंदी सब्जेक्ट के अंतर्गत कहानी के बारे में बताया गया कि एक प्रमाणित किया गया कि हाँ, आप बच्चों को कहानी के बारे में बताना पड़ेगा, कहानी का उद्भव कैसे हुआ, शुरुआत कैसे हुई और दिन प्रतिदिन लोग इस-, इसको कैसे जानने लगे, दिन प्रतिदिन इसका विकास कैसे हो गया। आज लोग आ, कहानी ना कि पुराने दिनों को याद करके पढ़ते, पर आजकल वो सिलेबस आपके टॉपिक्स में आ गया है, आप लोग पढ़ते हैं, वो लिखना पड़ता है, ठीक है। तो इसके बारे में लिखना पड़ेगा, उद्भव के बारे में बाकायदा मैं आपको, आ, इसका उत्तर प्रस्तुत करूंगा। पहले आपको टॉपिक्स जानना ज़रूरी है, जहाँ पे प्रश्न आएंगे वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, यहाँ पे आएंगे। उसके बाद हिंदी उपन्यास का उद्भव और विकास कैसे हुआ, तो उपन्यास भी विधा है, बहुत सारे अलग-अलग उपन्यास बहुत सारे हमारे विद्वानों ने, बहुत सारे कवि लेखकों ने लिखा है, ठीक है। तो उपन्यास का उद्भव कैसे हुआ, कब हुआ, वो लिखना है। उसके बाद नाटक, नाटक आप लोग जानते हैं जो रामलीला, नौटंकी, ये सब क्या होता है, ठीक है। तो ये सब क्या होता है, ये सब जहाँ पर कहीं लोग, अ, जैसे मूवी देखते हैं, एक नाटक ही तो है, नाटक करते हैं लोग, ठीक है।
तो इसकी शुरुआत कब हुई थी और इसका दिन प्रतिदिन कैसे विकास हुआ उसके बारे में लिखना है, ठीक है, नाटक के बारे में। उसके बाद सेम टू सेम अगली विधा है जिसका नाम आलोचना, तो इसकी शुरुआत कैसे हुई, इसका दिन प्रतिदिन कैसे विकास हुआ, ये आपके सब्जेक्ट हिंदी में पढ़ाया जाने लगा, ठीक है, और उसको आप लोग पढ़ते भी हैं, तो इसका विकास कैसे हुआ। इसी तरह हिंदी की अन्य बहुत सारी गद्य विधाएँ हैं जिनके उद्भव के बारे में लिखना है, ठीक है, यहाँ से प्रश्न आएंगे। तो ये फर्स्ट यूनिट से संबंधित आपको मेन कहानी, उपन्यास, नाटक और आलोचना, ये तो आपको ध्यान रखना है, यहाँ फिर क्वेश्चन आएंगे। उसके बाद सेकेंड यूनिट में आपको जानकारी मिलेगी कि हिंदी गद्य की महत्वपूर्ण विधाओं का संक्षिप्त परिचय दीजिए। तो हिंदी की बहुत सारी विधाएं हैं, तो उन सभी विधाओं का परिचय देने के लिए आ जाएगा कि कहानी किसे कहते हैं, ठीक है, उपन्यास किसे कहते हैं, उपन्यास कौन-कौन से हैं उनके नाम लिखिए, उपन्यास लिखने वाले प्रमुख कवि के नाम लिखिए। इसी तरह नाटक कौन-कौन से हैं, नाटक लिखने वाले प्रमुख कवि कौन-कौन से, लेखक कौन-कौन से हैं, नाटक की परिभाषा दीजिए, एकांकी की परिभाषा दीजिए, आलोचना की परिभाषा दीजिए, निबंध क्या है, निबंधकारों के नाम लिखिए, कौन-कौन से निबंध हैं हिंदी गद्य में, कौन-कौन से लेखक हैं हिंदी गद्य के जिन्होंने निबंध लिखा है, यात्रा वृत्तांत, संस्मरण, रेखाचित्र, डायरी, रिपोर्ताज, आत्मकथा, जीवनी, ये सब आपके सिलेबस में इंक्लूडेड विधाएं हैं, ठीक है। इन्हीं विधाओं से जुड़े क्वेश्चन आएंगे, खास करके आपको कहानी है, उपन्यास, नाटक, एकांकी, ठीक है, निबंध, रेखाचित्र, आत्मकथा, जीवनी। आत्मकथा और जीवनी दोनों सिमिलर हैं, ठीक है। और आत्मकथा जो होती है स्वयं की कहानी पर मतलब कि अपने आप की कहानी पर लिखी जाती है, और जीवनी जो होता है किसी दूसरे के जीवन पर आधारित कहानी को जीवनी कहा जाता है। ये दो पॉपुलर क्वेश्चन जिनसे जुड़े क्वेश्चन हमेशा फंसते ही फंसते हैं, ठीक है। तो ये विधाएं हो गई जिनसे संबंधित आपकी परीक्षा में प्रश्न आएंगे, ठीक है, क्लियर। उसके बाद आ जाएंगे हम यूनिट नंबर थर्ड में। यूनिट नंबर थर्ड में आपको कुछ उपन्यास हैं, ठीक है, जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में जैसे कोई मूवी होती है, तो जैसे एग्जाम्पल के रूप में आपने सभी, सभी लोगों ने देखी होगी बाहुबली मूवी, ठीक है। तो बाहुबली में एक मूवी है ना, बाहुबली एक मूवी का नाम है, ठीक है। उसी बाहुबली में बहुत सारे अलग-अलग पात्र हैं, एक्टर हैं, विलन हैं और अलग अन्य पात्र हैं, ठीक है, यानी कि अलग-अलग लोग हैं, उनके अलग-अलग रोल हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये आपका हो गया एक मूवी, ठीक है। और इसका जो जिन्होंने इसको बनाया है उनका क्या नाम है, ठीक है, जो डायरेक्टर हैं, ठीक है, उन्होंने इसको बनाया है, उन्होंने स्टोरी लिखी पूरी, ठीक है। तो इसी तरह यहाँ पर जो है वो झांसी की रानी एक उपन्यास है और इसको लिखने वाले जो हैं वो हैं वृंदालाल वर्मा। तो इनसे जुड़े क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। इसी तरह यहाँ पर सभी चीज़ प्रस्तुत है, आप लोग पढ़ लीजिएगा, ओके। उसके बाद यूनिट नंबर फोर्थ में आ जाएगा। यूनिट नंबर फोर्थ में एक पंच परमेश्वर की कहानी आपके बी एफ जो आपका थर्ड सेमेस्टर है सेकेंड ईयर, ये आपके सिलेबस में ये सब चीज़ है। पंच परमेश्वर की जो कहानी है जो कि प्रेमचंद्र द्वारा रचित है, ये आपका लेसन है, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन आएंगे। पाजेब जो कि कहानी है, इसके लेखक जैनेन्द्र हैं, ये आपके टॉपिक्स मतलब कि आपके पाठ है, लेसन है, ठीक है। गैंग्रीन जो कि सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य अज्ञेय जी की रचना है, कहानी है, तो ये भी आपके सिलेबस में। पर्दा यशपाल जी की, ये भी आपकी परीक्षा में आएगा, मतलब कि ये भी आपके सिलेबस टॉपिक्स में है। तीसरी कसम रेणु जी की है, ये भी आपके लेसन में है। पिता आ, जो कि ज्ञान रंजन की रचना है, ये भी आपके टॉपिक सिलेबस में है, मतलब कि आपके सब जो थर्ड सेमेस्टर इसमें लेसन है, ठीक है, पाठ है, ओके। तो ये प्रमुख रचना मतलब कि कहानी है और उन कहानी को लिखने वाले ये प्रमुख कहानीकार हैं, तो इनसे संबंधित क्वेश्चन आएंगे। इसी तरह आपको अगले यूनिट में देखने को मिलेंगे, यानी कि फिफ्थ नंबर में नाटक और एकांकी। नाटक आपके सिलेबस में ध्रुव स्वामिनी है और ध्रुव स्वामिनी जो लिखी गई है जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा लिखी गई है, बहुत ही पॉपुलर ये मतलब नाटक है और हमेशा फंसते हैं इससे जुड़े क्वेश्चन, इस बार भी फंसेंगे। नाटक जो कि ध्रुव स्वामिनी है और इसके लेखक जयशंकर प्रसाद है, कम से कम बारह से पंद्रह नंबर के क्वेश्चन ध्रुव स्वामिनी से जुड़े क्वेश्चन आते हैं, दस बारह नंबर के तो पक्का ही पक्का है। उसके बाद एकांकी, एकांकी जो दीपदान है, एकांकी का नाम दीपदान है जो कि डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी ने लिखा है। लक्ष्मी का स्वागत जो है इसको उपेंद्र नाथ अश्क ने लिखा है। तो ये आपके टॉपिक सिलेबस में तो इनसे जुड़े क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। उसके बाद अगले यूनिट में आ जाएंगे जिसमें आपको निबंध देखने को मिलेगा, ठीक है। निबंध भी एक विधा है। तो आपके सिलेबस यानी कि बी ए सेकेंड ईयर के थर्ड सेमेस्टर जो आपका सिलेबस है, टॉपिक्स लेसन है, उसमें भारत वर्षों उन्नत कैसे हो सकती है, ये लेसन है और मतलब कि एक निबंध है जो कि लेसन है आपके सब मतलब कि सब्जेक्ट में हिंदी गद्य में, और ये इस निबंध के लेखक हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र, तो इनसे जुड़ा क्वेश्चन आएगा। मित्रता एक निबंध है जो कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का है, इनसे जुड़ा क्वेश्चन आएगा। अशोक के फूल एक निबंध है जो कि आपके थर्ड सेमेस्टर में हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का, इनसे जुड़ा क्वेश्चन आएगा। उसके बाद उत्तरा फाल्गुनी के उप आस पास ये भी आपके सब्जेक्ट में है जिसके रचनाकार कुबेरनाथ राय जी हैं। तुम चंदन हम पानी ये भी एक आ, मतलब कि निबंध है जो कि आपके सिलेबस में है जिसके रचनाकार डॉक्टर विद्यानिवास मिश्रा जी हैं, तो यहाँ फिर क्वेश्चन आएंगे, ओके। उसके बाद अन्य मतलब कि हम नेक्स्ट यूनिट की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट यूनिट में आपको अन्य गद्य विधाएं देखने को मिलेंगी जिसमें से रेखा चित्र विधा है और गिल्लू एक रेखाचित्र विधा की रचना है जिसकी प्रमुख रचनाकार और काव्यत्री महादेवी वर्मा जी हैं, तो यहाँ फिर क्वेश्चन फंस सकता है। संस्मरण जिसका नाम है तीस बरस का साथी और इसके रचनाकार रामविलास वर्मा जी हैं। जीवनी अंश जो कि गद्य विधा है और गद्य विधा की जो रचना है कलम का सिपाही, ठीक है, और ये अमृत राजी की रचना है। और अगला जो विधा है वो रिपोर्ताज है, ठीक है, और रिपोर्ताज विधा की जो रचना है ऋण जलधन ऋण जल धन जल, ये रचना रेणु जी की है। और अगला है व्यंग्य, जो कि भोला राम का जीव रचना है और हरिशंकर परसाई जी इसके रचनाकार हैं। तो जो आपको ये अन्य विधाएं दिख रही हैं, इन अन्य विधाओं में आपको क्वेश्चन कम देखने को मिलेंगे, ठीक है, आएंगे लेकिन कम देखने को मिलेंगे। बाकी के जो ऊपर यूनिट है, जो सिलेबस पूरा बताया, उसमें से आपको एक एक दो दो क्वेश्चन भी देखने को मिल सकते हैं, लेकिन इसमें से आने की मतलब कि कोई ना कोई आए तो गा, ये तो तय है, लेकिन कौन आएगा इसकी कोई गारंटी नहीं है, और आएगा भी तो एक ही क्वेश्चन आएगा, ठीक है, इन अन्य विधाओं में से। उसके बाद ये अन्य विधा प्रथम खंड था। अब अन्य विधा सेकेंड खंड में देख लेते हैं कौन कौन से टॉपिक से जुड़े क्वेश्चन आ सकते हैं। जैसे कि यात्रा वृत्तांत एक विधा है और इस विधा की रचना है मेरी तिब्बत यात्रा, जो कि प्रमुख विद्वान और प्रमुख कवि लेखक राहुल सांकृत्यायन की प्रमुख यात्रा वृत्तांत रचना है, ठीक है। और अगली डायरी विधा है और डायरी विधा की रचना का नाम है एक लेखक की डायरी, जो कि मुक्तिबोध जी की है, प्रमुख विद्वान हैं और प्रमुख कवि हैं, प्रमुख लेखक हैं। और अगला है कि इंटरव्यू। इंटरव्यू एक विधा है जिसमें मैं इनमें मैं इनसे मिला, और ये जो है वो श्री सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की है, ठीक है। और फिर उसके बाद आ जाएंगे पद्म सिंह शर्मा कमलेश भी है, ठीक है। और फिर अगले पॉइंट पे आ जाएंगे आत्मकथा अंश, जो कि जूठन नाम है आत्मकथा अंश का, जो कि विधा है, ठीक है। विधा आत्मकथा वंश है, रचना जूठन है और इसके राइटर हैं ओम प्रकाश वाल्मीकि, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा आठ यूनिट यहीं पर समाप्त होता है। इन्हीं आठ यूनिट से जुड़े क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आएंगे, इससे बाहर का कुछ नहीं आएगा। आज की इस वीडियो मैंने आपको सिलेबस पूरा कवर कराया, टॉपिक्स कवर कराया कि आपकी परीक्षा में जो प्रश्न आएंगे वो कौन-कौन से टॉपिक्स से आएंगे, किससे किससे संबंधित होंगे, ठीक है, उसकी जानकारी आपको मिली, ठीक है। और आने वाले दिनों में जो हमारी वीडियो आएगी वो एक एक चैप्टर करके कि प्रथम चैप्टर से यानी कि प्रथम यूनिट से कौन-कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं, कौन-कौन से प्रश्न पिछले बार पूछे जा चुके हैं, वो कवर कराएंगे। फिर हमारी क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो चलेगी, फिर महासंग्राम वीडियो चलेगी, फिर महासंग्राम रिवीजन वीडियो चलेगी, फिर हम आपको पिछले साल के मॉडल पेपर भी सॉल्व कराएंगे, कैसे पेपर आता है, इसमें किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये सब पूरी कंप्लीट जानकारी है, पूरी जो तैयारी है, नोट्स, पीडीएफ नोट्स हैं, ये सब आपको इस चैनल के माध्यम से मिलेगी। इस चैनल का नाम आप लोग जानते ही हैं, success2u, जो कि विगत कई वर्षों से लगातार सफलता का प्रतीक है। आप लोग से निवेदन है कि आप इस चैनल से जुड़ गए तो आप लोगों का काम खत्म, अब हमारी जिम्मेदारी बन गई है। डेली क्लासेस ज्वाइन करिए, हम आप लोगों के लिए पूरी तैयारी कराएंगे और पीडीएफ नोट्स सहित सारी जानकारी मिलेगी। बस जुड़े रहिएगा, आपका अपना ही चैनल success2u सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।